हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mithun study centre में और मैं मिथुन राय। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिंदी का जो चैप्टर हमारा है नाखून क्यों बढ़ते हैं, और दूसरा चैप्टर हमारा है बहादुर। इस दोनों चैप्टर का जितना भी इम्पोर्टेंट नोट्स होगा, यानी कि इम्पोर्टेंट जितना भी क्वेश्चन होगा उसी को हम लोग देखेंगे। आप लोग VVI करके इन सभी क्वेश्चन को नोट कर लेना। जितना भी अभी मैं क्वेश्चन करवाऊंगा पूरे बोर्ड एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। और आप लोग एक बात और याद रखना, बी एम जिसमें लगाओ ना उसको ज़्यादातर आप लोग ध्यान से देखना और हो सके तो याद करते जाना, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहले क्वेश्चन बोलता है हमारा, हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं? हम बार बार जो है ना नाखून क्यों काटते हैं? तो आप लोग याद रखिएगा, हम लोग बार बार नाखून इसलिए काटते हैं क्योंकि हमें स्वच्छ रहना है, यानी कि स्वच्छ रहने के लिए। तो आप कौन नंबर नोट कर लेना। वहीं हम लोग दो नंबर प्रश्न देखते हैं। दो नंबर प्रश्न कहता है द्विवेदी जी ने निर्लज अपराधी किसे कहा है, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी लेखक हैं किसके, नाखून क्यों बढ़ते हैं इसके लेखक हैं, ये भी याद रखना। तो है, उन्होंने निर्लज अपराधी किसे कहा है, तो नोट कर लीजिएगा, नाखून को निर्लज अपराधी कहा है, यानी कि हमारा कौन नंबर जो है ना करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ध्यान से आप लोग देखते जाइए और कमेंट बॉक्स में आंसर भी आप लोग जल्दी जल्दी बताइए। अब प्रश्न हमारा कहता है कामसूत्र किसकी रचना है, ठीक है। कामसूत्र जो है ना किसकी रचना है, तो याद रखिएगा वात्स्यायन की, यानी कि हमारा ख नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब चार नंबर प्रश्न है, कहता है विचार और वितर्क किस लेखक की रचना है। विचार एवं वितर्क जो है ना यह किस लेखक की रचना है, यानी ये दो कविताएं हैं, इसके लेखक कौन है, तो नोट कर लीजिएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, यानी कि हमारा कौन नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। पाँच नंबर प्रश्न हमारा बोलता है नाखून बार बार काटते रहना और अंकलित अंकलित ठीक है, और अंकिल और अलंकृत करते रहना निरूपित क्या करता है। देखिए बी एम लगा हुआ है, इसको आप लोग ज़्यादातर नोट करना, ये बोर्ड एग्जाम में निश्चित रूप से रहेगा क्वेश्चन। तो क्वेश्चन हमारा है, हम नाखून नाखून बार बार काटते रहना, अलंकृत करते रहना, यह किसे निरूपित करता है, निर्धारित करता है। तो नोट करिएगा ये संस्कृति सांस्कृतिक बोध और सांस्कृतिक चेतना, यानी कि दोनों का बोध करती है। तो आप लोग कौन नंबर नोट कर लेना। आप चलिए हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर छः नंबर क्या बोलता है, ध्यान से देखिएगा, प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब प्रश्न कहता है छः नंबर, मनुष्य की पशुता को जितनी बार भी काट दो वह मरता मरना नहीं जानती, ठीक है। यह पंक्ति जो है ना किन के किस शीर्षक का है, मतलब कि पंक्ति कहा गया है नाखून के बारे में कि मनुष्य की पशुता को जितनी बार काट दो वह मरता मरना नहीं चाहती है, यह पंक्ति किनकी है। तो नोट कीजिएगा नाखून क्यों बढ़ते हैं, इसी कविता के यह पंक्ति है, ठीक है, इसी कविता के यह पंक्ति है, ठीक है। अब प्रश्न सात नंबर, शिक्षक, ठीक है, शिक्षक जो ना, शिक्षक का अर्थ क्या होता है, शिक्षक का अर्थ क्या होता है, तो नोट कीजिएगा ओम होता है, यानी कि घ नंबर हमारा करेक्ट आंसर होगा।
अब ध्यान से देखिएगा, हमारा आठ नंबर प्रश्न कहता है नाखून क्यों बढ़ते हैं में गद्य में कौन सी विधा है। नाखून क्यों बढ़ते हैं इस पंक्ति में कौन सी विधा है, ठीक है, कौन सी विधा है यानी कि किस में लिखा गया है। तो नोट कीजिएगा, ये ललित निबंध में लिखा गया है, यानी कि हमारा घ नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दस नंबर प्रश्न बोलता है हमारा, किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते हैं, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, किस देश के लोग बड़े बड़े नख जो है ना यानी नाखून पसंद करते हैं, रखते हैं, तो गौड़ देश के, क्या गौड़ देश के नोट करना, यानी कि कौन नंबर। अब प्रश्न है दस नंबर, देवताओं के राजा, देवताओं के राजा का वज्र किसकी हड्डियों से बना होता बना था। पहले के ज़माना में देवताओं का जो वज्र होता था वह किनकी हड्डियों से बना होता था, तो नोट कर लीजिएगा डिक्ची सी की, डिक्ची का, ठीक है, डिक्ची सी का, यानी कि ख नंबर नोट कर लेना। आप चलिए अगली प्रश्न देखिएगा ध्यान से। प्रश्न कहता है नाखून को किससे रगड़ कर लाल और चिकना बनाया जाता था। पहले के ज़माना में नाखून को किस चीज़ से रगड़ा जाता था तो वह लाल हो जाता था और चिकना हुआ हो जाता था, किससे, तो नोट कीजिएगा मोम और अलता से, मोम और अलता से, यानी कि घ नंबर नोट कर लेना, ठीक है। अब प्रश्न बारह नंबर, कालिदास ने क्या कहा था, कालिदास का कहना क्या था, तो उनका एक ही बात कहना था, सब पुराने अच्छे नहीं होते, सब नए खराब नहीं होते, ठीक है, याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और VVI करके इसको जरूर नोट कीजिएगा। ये क्वेश्चन बार बार बोर्ड एग्जाम में आता है, पूछता है कालिदास ने क्या कहा था, कालिदास का कहना क्या था, तो उनका कहना था सब पुराने अच्छे नहीं होते हैं और सब नए खराब नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए आप प्रश्न कहते हैं हमारा तेरह नंबर, नाखून हमारी डैश के अवशेष है, नाखून हमारी डैश की क्या अवशेष है, तो हमारी डैश का क्या अवशेष होता है, पशुता, यानी कि नाखून हमारे शरीर में पशुता का एक अवशेष है, ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा। अब प्रश्न देखिएगा, हमारा प्रश्न कहता है चौदह नंबर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रश्न कहता है मनुष्य में जो घृणा है जो उपन्यास बिना सिखाए आ जाती है, मतलब मनुष्य में जो घृणा है और जो आप आ, क्या है अनायास बिना सिखाए आ जाती है, वह पशुत्व का द्योतक है और अपने को संयत रखना, दूसरे के मनोभावों मनोभावों का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ से ली गई है, तो नोट कीजिएगा, ये पंक्ति काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और चौदह नंबर प्रश्न काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसका आंसर आप लोग नोट कर लीजिएगा। ये नाखून क्यों बढ़ते हैं ना, इसी में यह पूरा पंक्ति जो है ना दिया गया है, ठीक है, पूरा पंक्ति दिया गया है, तो नोट कर लीजिएगा। अब प्रश्न नंबर कहता है पंद्रह नंबर, काशी को किस न, नगरी के रूप में जाना जाता है, काशी को किस नगरी के रूप में जाना जाता है। पहली बात तो याद रखना, काशी वर्तमान समय में अभी पड़ता है कहाँ, यूपी में, ठीक है, काशी वर्तमान में यूपी में पड़ता है, लेकिन हमें पूछा जा रहा है काशी को किस रूप नगरी के रूप में जाना जाता था, मतलब है, अभी भी जाना जाता है। तो नोट कर लीजिएगा, देवनागरी यानी कि वहाँ पर देवताओं का निवास स्थान था। अब प्रश्न सोलह नंबर, डैश में हिंदी, डैश हिंदी के आदि कवि माने जाते हैं, यानी कि हिंदी के आदि कवि किन्हें माने जाते हैं? तो नोट कर लीजिएगा, ये माने जाते हैं सर सरहद, ठीक है, सरह पादका, सरह पादका यानी कि घ नंबर नोट कर लेना। आप देखिएगा प्रश्न नंबर सत्रह नंबर बोलता है हिंदी भाषा की लिपि क्या है? हिंदी भाषा की लिपि मतलब कि उसकी पुरानी सभ्यता क्या है, ये याद रखना। लिपि का मतलब भी बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार पूछ देता है, लिपि का अर्थ क्या होता है, तो आपको यह क्वेश्चन कहीं आपको देखने को एनसीईआरटी बुक या कहीं भी आपको नहीं मिलता है, ठीक है। कोई कोई टीचर भी आपको बताएंगे या नहीं भी बताएंगे, तो लिपि का अर्थ आप लोग याद रखना, ये मातृभाषा होता है, पुरानी भाषा। तो हमारी मातृभाषा हिंदी की क्या है, तो हमारी देवनागरी लिपि है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न हमारा कहता है मराठी चूंकि नेपाली और नेवारी भाषाओं की लिपि क्या है, ठीक है। नेपाली और मराठी और ने, क्या है नेपाली, इन तीनों की लिपि क्या है, मतलब इनकी सांस्कृतिक भाषा क्या है, तो इन तीनों की एक ही भाषा थी देवनागरी लिपि, ठीक है ना। तो आप लोग नोट कर लेना कौन नंबर। अब प्रश्न हमारा बोलता है उन्नीस नंबर, दक्षिण भारत की नागरी नागरी लिपि को क्या कहते हैं? दक्षिण भारत में जो नागरी लिपि चलता है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो नंदी नागरी, ठीक है, नंदी नागरी के नाम से हम लोग जानते हैं, यानी कि आप लोग क्या करना, कौन नंबर नोट कर लेना। आप चलिए अगली प्रश्न को ध्यान से देखते हैं। उससे पहले आप लोग वीडियो को जल्दी से लाइक करके आप लोग दो शेयर आप लोग जरूर करो, दो फ्रेंड के पास शेयर आप लोग जल्दी से कर दो वीडियो को। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दो, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को हमेशा मिलता रहेगा, ठीक है ना। तो चलिए प्रश्न को हम लोग देखते हैं। प्रश्न हमारा बोलता है बीस नंबर, निम्नांकित में कौन सी भाषा दक्षिण भारत की है? दक्षिण भारत की इनमें से कौन सी भाषा है? तो दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा तमिल चलता है, यानी कि हमारा खो नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। अब प्रश्न हमारा बोलता है इक्कीस नंबर, महमूद द्वारा ढलवाए गए चांदी के सिक्कों पर सूफी लिपि में क्या अंकित है? महबूब द्वारा, महबूब वो मुस्लिम थे, उनके द्वारा चांदी के सिक्कों पर जो सूफी लिपि ढलवाया गया था वह किस नाम से, किस लिपि में अंकित था, ठीक है ना, किस भाषा में अंकित था, तो कलमा में अंकित था। नोट कर लीजिएगा, किसमें, कलमा में, यानी कि हमारा को बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। प्रश्न हमारा ट्वेंटी टू यानी बाईस नंबर बोलता है महमूद, ठीक है, महमूद द्वारा चांदी के सिक्कों पर सिक्कों सिक्के कब शुरू किए गए थे? महमूद के द्वारा चांदी के सिक्के कब शुरू किए गए थे, ठीक है ना, याद रखिएगा ये किया गया था अठा एक हज़ार अट्ठाईस में, ठीक है ना, एक हज़ार अट्ठाईस में, यानी कि बहुत साल पहले हो गया, देखा जाए तो हज़ार वर्ष पहले की बात है, ठीक है ना। तो नोट कर लीजिएगा कौन नंबर। अब प्रश्न नंबर बोलता है तेईस नंबर, किसके द्वारा प्रचलित सिक्कों पर नागरी लिपि रामसिया शब्द अंकित है, किनके द्वारा किया गया था? नागरी लिपि जो है ना, नागरी लिपि में रामिया शब्द अंकित किया गया है चांदी के सिक्कों पर, किन के द्वारा करवाया गया था? तो एक ही बात नोट करना, बादशाह अकबर के द्वारा, ठीक है ना, गौ नंबर नोट कर लीजिएगा। आप चलिए अगली प्रश्न हमारा करता है चौबीस नंबर, चंद्रगुप्त द्वितीय का व्यक्तिगत नाम क्या था? चंद्रगुप्त द्वितीय का व्यक्तिगत नाम जो है ना क्या था? तो देव नाम था। क्या नाम था? देव, यानी कि कौन नंबर आप लोग क्या करना नोट कर लेना। अब प्रश्न नंबर बोलता है पच्चीस नंबर, कर्नाटक की भाषा क्या है? ठीक है ना, कर्नाटक की भाषा क्या है? तो उसकी भाषा आपको याद रखना है कन्नड़ है। क्या है? कन्नड़, यानी कि ख नंबर नोट कर लेना। अब वहीं देखिए अगली प्रश्न हमारा बोलता है छब्बीस नंबर, राष्ट्रकूट शासक कहाँ के रहने वाले थे? राष्ट्रकूट शासक ये आप नहीं समझना कि राष्ट्र हमारे राष्ट्र के ये हिंता थे, ये नहीं, इनका नाम था राष्ट्रकूट शासक, ये कहाँ के रहने वाले थे? ये रहने वाले थे कर्नाटक का, ठीक है ना। और कर्नाटक में कैसी भाषा चलती है? तो कन्नड़ चलती है, ये भी नोट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आप चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न को हम लोग देखेंगे। प्रश्न कहता है नक्षत्र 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 लोक किस लेख की कृति है? लेखक की कृति है। नक्षत्र लोक जो है ना कविताएं हैं, ठीक है, इसके लेखक कौन है? तो नोट कीजिएगा गुणाकार मूले जी, ठीक है ना, खो नंबर नोट कर लेना। आप चलिए खो नंबर हो गया। अब प्रश्न नंबर बोलता है अट्ठाईस नंबर, मराठी की भाषा, मराठी भाषा की लिपि क्या है? मैंने अभी ही बताया था मराठी भाषा की लिपि और नेपाली, ठीक है ना, इन तीनों को मैंने बताया था देवनागरी लिपि, यानी कि आप लोग घ नंबर नोट कर लेना। आप चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। प्रश्न नंबर बोलता है उनतीस नंबर, धारा नागरी, ठीक है ना, धारा नगरी के कौन परम परमार शासक क्या है? विधुना रागली थे। मतलब कि धारा नागरी के कौन परमा शासक, ठीक है, परमार शासक विद्युत, ठीक है ना, विधुना विधुना रागी थे, कौन थे? तो नोट कर लीजिएगा, ये थे भौज। कौन थे? ठीक, देखिए ध्यान से देखिएगा, भौज थे, ठीक है ना, भौज। अब प्रश्न तीस नंबर हमारा, अक्षरों की कहानी किसकी रचना है? अक्षरों की कहानी जो ना कविताएं हैं, इसके लेखक कौन है? कौन लेखक है? देखिए बीएम लगा है, इन सभी प्रश्नों में बीएम लगा है, बार बार बोर्ड एग्जाम में जो ना पूछा जाता है, तो नोट कर लीजिएगा, इसके लेखक है गुणाकार मूल्य जी, यानी कि हमारा ख नंबर करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए हम लोग देखते हैं इकतीस नंबर प्रश्न हमारा बोलता है, इसमें भी एम लगा है, ठीक है ना, नोट कर लेना, काफी इंपॉर्टेंट होता है। प्रश्न कहता है नागरी लिपि शीर्षक साहित्य की कौन सी विधा में है? मतलब कि किसमें लिखा गया है नागरी लिपि, किस प्रकार की कविता में, डायरी में, नाटक में या कहानी में, किसमें लिखा गया है? तो ये निबंध में लिखा गया है, ठीक है ना, तो कौन नंबर नोट करना। अब प्रश्न कहता है बत्तीस नंबर, मेंडलीफ किसकी रचना है? मेंडलीफ जो है ना किसकी रचना है, ये भी बीएम लगा है, तो नोट कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये गुणाकार मूल्य जी का लिखा हुआ, ठीक है ना, मेंडलीफ गुणाकार गुणाकर मुले जी ने लिखा था, ठीक है ना। आप चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। तैंतीस नंबर कहता है हमारा प्रश्न, ये भी भी हम लगाए, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट करके, ठीक है ना। प्रश्न कहता है देवनाग देवगिरी के यादव, देवगिरी के यादव शासकों के लेख किस लिपि में, यानी कि देवगिरी के यादव का यादव जो शासक थे उसके लेखक किस लिपि में लिखा गया, किस भाषा में लिखा गया। तो ये लिखा जो ना गया है, ये लिखा गया हमारा नागरी लिपि में, ठीक है ना, नागरी लिपि में। आप लोग नोट करना कौन नंबर। अब प्रश्न है चौंतीस नंबर, अमरकांत का जन्म डैश में हुआ था। अमरकांत का जन्म किस वर्ष में हुआ था ये बताना है हमको, ठीक है, कब हुआ था तो नोट कर लीजिएगा 1925 में, ठीक है, ख नंबर नोट कर लीजिएगा। अब प्रश्न नंबर पैंतीस नंबर बोलता है निर्मला कौन थी। निर्मला जो है ना वह कौन थी, तो निर्मला कौन थी, तो ये कथावाचक की पत्नी थी, कथावाचक की पत्नी, यानी कि हम लोग क्या नोट करेंगे तो गोवा नंबर नोट करेंगे, ठीक है। अब प्रश्न हमारा बोलता है छत्तीस नंबर, बहादुर कहाँ से भाग कर आया था। बहादुर जो है ना कहाँ से भागा था, तो आपको याद रखना है वो नेपाल से भाग गया था, ठीक है। नेपाल से भाग के कहाँ आया था, तो भारत में आया था, ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा। आप प्रश्न देखिएगा ध्यान से, सैंतीस नंबर बोलता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट करके नोट करना ये भी प्रश्न, ठीक है। प्रश्न बोलता है बहादुर की माँ गुस्से से पागल क्यों हो गई थी। बहादुर की माँ गुस्से से क्यों पागल हुई थी, तो एक ही बात याद रखना, बहादुर ने उसकी भैंस, उसकी प्यारी भैंस को बहुत मारा था, ठीक है ना। बहादुर जो है वो अपनी उसकी माँ की बहुत प्यारी थी भैंस, उसी को बहादुर ने डंडे से पीटा था, जिसके कारण बहादुर की माँ पागल हो गई थी। और जैसे ही बहादुर की माँ पागल हुई थी, बस बहादुर क्या हुआ, गुस्से से घर छोड़ के भाग गया, नेपाल से कहाँ इंडिया आ गया था, यानी भारत आ गया था, ठीक है, तो नोट कर लेना। अब प्रश्न अड़तीस नंबर, बहादुर ने माँ के रखे रुपये में से कितने रुपये निकाल लिए। मतलब कि बहादुर की माँ ने जितना रुपया रखा था उसमें से बहादुर ने कितना रुपया निकाल लिया था, तो टोटल दो रुपया निकाला था, ठीक है, टोटल दो रुपया। और याद रखना वो बहुत पहले की बात है, अभी से दो हज़ार या दो दो हज़ार वर्ष पहले की बात है, तो उस समय दो रुपया जो है ना वो दो लाख के बराबर होता था, ठीक है, तो याद रखना दो रुपया, क्योंकि अभी के टाइम की बात नहीं की जा रही, ठीक है, तो घ नंबर नोट कर लेना। अब चलिए अगली प्रश्न कहता है उनचालीस नंबर हमारा प्रश्न कहता है यदि बहादुर आता तो मैं उससे मा उससे जो है ना उसे माफ़ी मांग लेता, यह कथन किनका है। मतलब कि बहादुर यदि बहादुर आता, तो ये पंक्ति जो कह रही है ना, ये पंक्ति कह रही है मैं उससे माफ़ी मांग लेता, तो ये टोटली पंक्ति जो है ना किसने बोला था, किनका कहना था, तो किशोर का कहना था। किशोर कौन था, तो किशोर जो है ना बहादुर का कौन था, तो भाई था, ठीक है ना, ये नोट कर लेना। आप चलिए अगली प्रश्न को हम लोग देखते हैं। प्रश्न कहता है चालीस नंबर, किशोर से मार खाने के बाद बहादुर डैश कहाँ चला गया था। मतलब कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर कहाँ चला गया था, तो एक ही बात है रखना, चुपचाप वो जो है ना कोने में खड़ा हो जाता था। बहादुर को जैसे ही किशोर मारता था तो बहादुर जो ना चुपचाप कोने में खड़ा हो जाता था, क्योंकि छोटा भाई था, छोटा भाई को यदि आप लोग पीटते हो तो वो साइड में हट जाता है या फिर रोने लगता है जाके, ठीक है, तो नोट करना, चुपचाप कोने में खड़े हो जाता था। आप चलिए अगली प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न हमारा बोलता है इकतालीस नंबर, सच सच, ठीक है ना, सच चूंकि अब ऐसा नौकर कभी नहीं मिलेगा, यह कथन जो है ना, यह कथन किनका है? कथन क्या है? तो कथन है सच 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 अब ऐसा नौकर कभी नहीं मिलेगा, यह किनका पंक्ति है? तो पंक्ति किशोर जी का कहना है, ठीक है। पंक्ति जो है ना किशोर का कहना है, यानी कि ख नंबर नोट कर लेना आप। चलिए, सॉरी मैंने आपको एक गलत बात बताया था, किशोर जो है ना वह उसका भाई नहीं था, किसका? बहादुर का भाई नहीं था, उसका मालिक था, ठीक है। वो बहादुर काम करता था किशोर के यहाँ, ठीक है, ये नोट कर लेना। सॉरी मुझसे गलती हो गया, मैंने आपको शुरू में नहीं बताया, ठीक है। वो तो बच्चे कमेंट भी किया, कोई बात नहीं है। चलिए, कौन था? तो नौकर था, मतलब कि बहादुर किशोर के यहाँ काम करता था, ठीक है। अब देखिए इसको बी एम करके नोट कीजिएगा। कहता है प्रश्न नंबर, बहादुर को लेखक के घर कौन लाया था? बहादुर को लेखक के घर कौन लाया था? तो सिंपल सी बात है, लेखक का साला लाया था, ठीक है। लेखक का साला देखा कि बहादुर रो रहा है एक जगह, तो उसने क्या किया, लेखक को, बहादुर को पकड़ के वो लेखक के पास चला गया, ठीक है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न देखिएगा ध्यान से, तैंतालीस नंबर बोलता है हमारा, जिंदगी और जोक, जिंदगी और जोक किसकी कहानी का संग्रह है? किसकी कहानी का संग्रह है? तो नोट कीजिएगा अमरकांत, ठीक है ना, कौन अमर। आप चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर फोर्टी फोर यानी चौवालीस नंबर बोलता है, बहादुर पर चोरी का आरोप कौन लगाता है? बहादुर पर चोरी का आरोप कौन लगाया था? देखिए बी एम करके नोट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना, बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछता है, तो नोट कीजिएगा बहादुर पर चोरी का आरोप उसके रिश्तेदारों ने लगाया था, यानी कि गोवा नंबर नोट कर लीजिएगा, ठीक है ना। आप चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आप पैंतालीस नंबर बोलता है हमारा, लेखक अमरकांत को किस लेखन के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है? मतलब कि लेखक अमरकांत जी जो है ना, उनको किस लेखन के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ठीक है, किस प्रकार का लेख लिखे थे? तो देखिए बी एम करके इसको नोट कीजिएगा। वो वो लिखे थे कैसा? कथा लेखन। कथा लेखन किस पर लिखे थे? तो बहादुर पर लिखे थे, तो उसी के कारण अमरकांत को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ठीक है ना। चलिए लास्ट प्रश्न को हम लोग देख लेते हैं, इसको थोड़ा ऊपर करते हैं, चलिए ऊपर नहीं होगा, हम डायरेक्ट बोलते हैं और बी एम करके नोट कीजिएगा, ठीक है, बी एम करके नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है प्रश्न, ठीक है। प्रश्न कहता है बहादुर कैसा लड़का था? बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा जाता है बहादुर कैसा लड़का था, तो एक ही बात याद रखना, हंसमुख और मेहनती था, ठीक है, बहादुर हंसमुख और मेहनती था, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास में हमने क्या देखा, तो आज की क्लास में टोटली हमने जो प्रश्न देखा है ना वो क्या देखा है तो आपको दिखा दे रहा हूँ पहले, ठीक है ना। टोटली हमने देखा दो चैप्टर को हमने कवर किया है, एक बाहर नाखून क्यों बढ़ते हैं, ठीक है, और एक चैप्टर है बहादुर। इन दोनों चैप्टर में जितना भी इंपॉर्टेंट प्रश्न था बोर्ड एग्जाम में जो पूछने लायक प्रश्न था उसी को मैंने कवर करवाया है, ठीक है ना। तो आपको इसका नोट्स चाहिए तो क्या करना होगा, कुछ नहीं करना है, ठीक है, मैं अभी आपको बता रहा हूँ क्या करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, तो सिंपल सी बात है, ये हमारी नंबर है, ठीक है ना, six double zero nine six nine eight zero nine five. इस पर व्हाट्सअप कीजिएगा और बोलिएगा मुझे ग्रुप में ज्वाइन कर दें, फिर मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग नोट्स प्राप्त कर सकते हो ग्रुप के जरिए, ठीक है। वहाँ पे आपको नोट्स दिया जाता है, तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। और आप लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है ना आपको हमेशा मिलता रहेगा। और वीडियो को क्या करना, आप लोग लाइक करके जरूर जाना, क्योंकि आप लोग वीडियो को जो है ना देख लेते हो बट लाइक नहीं करते, तो वीडियो को लाइक करना और एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाना। और एक काम साथ में जरूर करना, इतना कर लोगे तो दो शेयर आप लोग जरूर करना अपने फ्रेंड में, इस वीडियो को दो शेयर जरूर करना, मतलब दो फ्रेंड में इस वीडियो को जरूर भेजना ताकि उनको भी लाभ मिले, ठीक है ना। तो चलिए आज की क्लास कैसी लगी इस पर भी आप लोग कमेंट करके जरूर जाना। तो चलिए बाय बाय, मिलते हैं किसी और वीडियो के।